नमस्कार, biz tak में आपका स्वागत है। मैं हूं सौरभ दीक्षित। आज हम फिर से बात करने वाले BSNL के बारे में। आज BSNL 4G के बारे में बात करेंगे। जैसे आपको पता होगा कि BSNL ने अभी हाल ही में South India में अपनी 4G services को शुरू किया है और इसके काफ़ी अच्छे रिजल्ट देखे जा रहे हैं। लोग सोशल मीडिया पे पोस्ट कर रहे हैं कि उन्हें बहुत अच्छी स्पीड मिल रही है। BSNL ने भी इसमें अपने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर आज रिसेंटली कुछ फ़ोटोज़ डाली हैं, जिसमें दिखाया है कि Wayanad में किस तरीके से लैंडस्लाइड के बाद BSNL ने अपनी सर्विसेज को रिस्टोर किया है और किस तेज़ी से 4G पे काम कर रहा है। तो 4G को लेकर BSNL के और क्या अपडेट हैं, आगे BSNL और क्या कर रहा है, इस पे प्रवीण सर से हम चर्चा करेंगे। प्रवीण सर, आपका स्वागत है। तो BSNL बहुत तेज़ी से 4G पे काम कर रहा है। पहले एक शिकायत लोगों की ये भी रही है कि BSNL की सर्विस स्लो है, मतलब जैसे कुछ ख़राब हो जाए तो अब देखा गया Wayanad में कि जैसे लैंडस्लाइड के बाद कितनी जल्दी BSNL ने रिस्टोर कर दी 4G service. तो
बिल्कुल, ये ये एक बड़ी खबर है इस लिहाज से कि Wayanad में जो लैंडस्लाइड हुई और जिसमें 250 लोगों के मरने की खबर आ रही है, दुखद उनकी मौत हुई इस लैंडस्लाइड में, नेचुरल कैलेमिटी में, और कई लोग बड़े पैमाने पे पैच और बड़े पैमाने पे ये भी माना जा रहा है कि लोग अभी मिसिंग हैं।
जी।
तो उसके बाद उस पूरे इलाके में एनडीआरएफ हो या स्टेट पुलिस हो और दूसरी जो एनजीओ, सारे लोग मिलके उस वहाँ पे रेस्क्यू और रिलीफ ऑपरेशंस चला रहे हैं। और ऐसे में वहाँ पे नेट कनेक्टिविटी की, कम्युनिकेशन की जो ज़रूरत है, उसके लिए BSNL ने अपने 4G को वहाँ पे रिस्टोर किया है। वहाँ जो लैंडस्लाइड हुई उसके बाद चीज़ें वहाँ पे जो कम्युनिकेशन के हैं वो सारे डैमेज हुए, लेकिन उसको अब BSNL ने अपनी जो पोस्ट डाली है उसमें उन्होंने बताया कि हमने वहाँ पे 4G को रिस्टोर कर दिया है और तेज़ी से उसको कम्युनिकेशन को और चीज़ों को दुरुस्त करने के काम में वो वहाँ लगे हुए हैं, ताकि लोगों को इस आपदा की घड़ी में वहाँ पे मदद मिल सके, चीज़ों की सूचनाएं सही तरीके से प्रोवाइड कराई जा सकें और रिलीफ और बाकी रेस्क्यू ऑपरेशंस को बेहतर तरीके से चलाया जा सके।
जी सर, BSNL 4G पे तो तेज़ी से काम कर रहा है। जैसे एक ये भी बड़ी चीज़ है कि किस तरीके से जल्दी अपनी सर्विस को रिस्टोर कर दिया BSNL ने।
बिल्कुल।
तो अब इसमें 5G की बात चल रही थी, जो हमने पहले वो बात की थी कि 5G पे भी, और BSNL का जो प्लान है कि साल के अंत तक 4G को पूरे देश में शुरू करने का, तो इसमें क्या लग रहा है सर कि मतलब कर सकते हैं?
हाँ, बिल्कुल। हम्म हम्म, बिल्कुल।
क्योंकि खबर ये आई थी कि 12,000 टावर जो है 4G के BSNL इंस्टॉल कर चुका है।
हाँ,
तो क्या लग रहा है, मतलब शुरू हो सकती है? BSNL कितना इसमें आगे बढ़ चुका है?
बिल्कुल बिल्कुल। देखिए, 4G में तो जो लगातार उनकी सरकार, केंद्र सरकार जो डिपार्टमेंट ऑफ टेलीकम्युनिकेशन है, वहाँ पे डेली रिव्यू की व्यवस्था की गई है ताकि BSNL के 4G के जो डिप्लॉयमेंट है उसकी प्रगति कैसे चल रही है उसको डेली रिव्यू किया जा सके। दूसरी बात उसमें यह है कि 4G को लाने के साथ साथ अब जो प्राइवेट कंपनियां हैं और जो स्टार्टअप्स हैं, खबर इस तरह की आई है कि उन्होंने BSNL के साथ टाई अप करके BSNL के 5G को ट्रायल बेसिस पे चलाने की के लिए एक प्रपोजल रखा है और वो चाहते हैं कि इसको ट्रायल बेस पे 5G किस तरह से वर्क करेगा BSNL का, उस पर काम शुरू किया जाए, उसके ट्रायल किए जाएं। और माना ये जा रहा है कि एक से दो महीने के भीतर ये ट्रायल शुरू हो सकते हैं। तो 5G को 4G तो लगाने की प्रक्रिया चल ही रही है, 5G को लाने के लिए भी BSNL तेज़ी से अपनी एक्टिविटी बढ़ा रहा है।
जी।
जल्दी ट्रायल अगर शुरू हो जाते हैं तो उसको डिप्लॉय कैसे करना है, माना यह जा रहा है कि 700 मेगाहर्ट्ज़ का जो स्पेक्ट्रम BSNL के पास है उसी पे 5G को के ट्रायल किए जाने की बात सामने आ रही है।
जी।
तो जल्दी 4G को तो लाने की बात है ही, 5G की दिशा में भी BSNL तेज़ी से काम करता दिखाई अब दे रहा है।
तो सर ये भी एक बड़ी अपडेट है क्योंकि BSNL को 4G पे शिफ्ट होने में टाइम लगा, काफ़ी टाइम लगा, लेकिन 5G पे बहुत जल्दी आ जाएगा BSNL.
बिल्कुल। हम्म, हम्म। हाँ, बिल्कुल, बिल्कुल।
इसका फ़ायदा सीधे सीधे आम लोगों को मिलेगा। एक सर ये जानना चाहते हैं कि जैसे ये जो बात चली कि एमटीएनएल का कामकाज जब BSNL को सौंप दिया जाएगा तो इससे BSNL को कितना फ़ायदा होगा?
बिल्कुल बिल्कुल। देखिए, BSNL के अभी ऑपरेशन दिल्ली और मुंबई में नहीं है और वो ये दोनों ही एरिया ऐसे हैं जहाँ पे एमटीएनएल कामकाज करती है।
जी।
एमटीएनएल भारी लॉसेज में है और आ, कामकाज बहुत अच्छा नहीं चल रहा है एमटीएनएल का। लेकिन सरकार ने ये फैसला किया है कि वो एमटीएनएल को बंद नहीं करेगी। एमटीएनएल एक लिस्टेड कंपनी है और उसके ऑपरेशन दिल्ली और मुंबई के BSNL को सौंप दिए जाएंगे सारे कामकाज। इसका मतलब है कि दिल्ली और मुंबई में जो बड़े ग्राहक का जो पूरा तबका है उसको अब BSNL की सर्विसेज मिलेंगी। BSNL अपने सर्विसेज को दुरुस्त भी करेगा, एमटीएनएल के ग्राहकों का टेक ओवर भी शायद इसमें दिखाई दे और उसके बाद वहाँ पे इन एरियाज़ में भी BSNL की सर्विसेज लोगों को मिलेगी और 4G और आगे आने वाले टाइम में 5G का फ़ायदा लोगों को यहाँ मिल सकता है, ताकि जो लोग मान लीजिए दिल्ली में या मुंबई में हैं वहाँ भी लोग BSNL की सर्विसेज को का लाभ उठा सकें।
जी। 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 तो BSNL जिस तरीके से तेज़ी से अपने 4G नेटवर्क को अपडेट कर रहा है, ये आम लोगों के लिए अच्छी बात है कि उनको कम रेट पे 4G की सर्विसेज मिलेंगी। अब पूरे देश में BSNL की सर्विस कितनी जल्दी शुरू होती है ये देखना होगा। आपको हमारा वीडियो कैसा लगा जरूर बताएं और बने रहे biztak के साथ।
BizTak आपके लिए लाया है प्रीमियम मेंबरशिप प्रोग्राम, जहां आपको मिलेंगे कई सारे फायदे, जिनमें मार्केट न्यूज़लेटर, लाइव चैट पर आपके सवालों के सबसे पहले जवाब, मार्केट आउटलुक, वीकेंड पर मार्केट स्कैन, एंकर्स के साथ चैट और भी बहुत कुछ। इस प्रीमियम सब्सक्रिप्शन में तीन तरह के प्लान्स हैं, सिल्वर, गोल्ड और प्लैटिनम, जिनकी शुरुआत मात्र एक सौ उनसठ रुपए महीने से होती है। इससे जुड़ना भी बेहद आसान है। BizTak के यूट्यूब चैनल पर जाएं, ज्वाइन बटन पर क्लिक करें और अपना प्लान सिलेक्ट करें। बस बन गए आप हमारे प्रीमियम मेंबर।